नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट इनाइन न्यूज और मैं हूँ आपके साथ मेगा सीधे आपको ले चलेंगे महरास्ट जहां काफी हंगामा नवनीत रवाना और उद्दफ ठाकरे के बीच हो रहा है आप सब जानते हैं किस तरह से निर्दलिय सांसद नवनीत रवाना ने हनुमान चालिसा के मुद्दे पर महरास्ट के मुख्य मंत्री उद्दफ ठाकरे का रुख देखते हुए उन्हें ललकारा और साब तोर पर कहा अब आपके घर के सामने बैठ कर मैं अपने कार्यकरताओं के साथ अपने पती के साथ हनुमान चालिसा का पाठ पड़ूंगी जस जिस दिन नवनीत राना ने ये एलान किया उद्दफ ठाकरे को ललकारा उसके बाद से ही उन्हें शिफ सैनी को द्वारा कई तरह की धंकिया मिलने लगी धंकिया ये तक कह रही थी कि नवनीत राना मुंबई आकर देखें अपने पैरों पर वापस नहीं जा पाएंगी जब नवनीत राना को लेकर महौल इतना गंभीर बना अब केंद्र की तरफ से इस मामले पर एक बड़ा कदम उठाया गया है नवनीत राना को अमित शाह ने सुरक्षा देने का एलान किया है अब ये सुरक्षा कौन सी है वाई श्रेनी, जेट श्रेनी, किस श्रेनी की उन्हें यहाँ पर सुरक्षा दी जाएगी किन मुद्दो पर नवनीत राना पर ये खत्रा मंदर आया है आपको बता दे कि ये वही नवनीत राना है जो संसद में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और भारतिये जंता पाजी की कटर छवी का समर्थन कई बार कर चुकी है और आज नवनीत राना के घर पर कैसा महल था उनके घर के बाहर किस तरह से शिप सैनिकों ने धाबा बोला कैसे बात जो है पुलिस के हाथ से निकलती जा रही थी क्या कुछ आज का महल था चलिए अपनी बेहत खास रिपोर्ट के जरिये आपको दिखाते हैं और इसके साथ ही नवनीत राना को आमेच शाह ने कौन से सिक्योरिटी दी है कौन से यहाँ पर अब सैनिक जो है सी आर पीफ के जवान कह लीजिए कमांडों कह दीजिए जो पिसों घंचे तैनात रहेंगे सारी जानकारियां आपको मिलेंगी हमारी रिपोर्ट में देखिए जरा महरास्ट्र की अमरावती से निर्दलिये महिला सांसद नवनीत राना को केंद्रिये ग्रह मंतरालिया ने वाई श्रेनी की सुरक्षा दी है आपको बता दे पिछले कुछ दिनों से नवनीत राना की सुरक्षा को लेकर कई महत्वपूर्ण खूफिया एलर्ट मिल रहे थे पदाया जा रहा है कि केंद्रिये खूफिया एजेंसी आईबी ने नवनीत की सुरक्षा को लेकर ग्रह मंत्राल्य को सूचना दी जिसके बाद यहां पर अमित शाह की तरफ से ये बड़ा फैसला लिया गया है आईबी के भेजे गए इनपुट्स के आधार पर वाईश रेनी के सुरक्षा नवनीत राना को दी गई है नवनीत राना के सुरक्षा में जवानों की तैनाती कर दी गई है रामनौमी के मौके पर नवनीत राना ने अपने संसदिये इलाके में हनुमान चालिसा का पाठ करवाया था और इसके बाद कहा था कि वो महराश्ट्र के मुख्य मंत्री उद्दव ठाकरे के मुंबई स्तित निजी आवास मातोश्री के बाहर 23 अपरेल को हनुमान चालिसा का पाठ करेंगी नवनीत राना के इस एलान के बाद शी सैनिक राना के खिला बेहत आकरामक हो गए सूत्रों के मुताबिक शिफ सेना के कारेकरताओं ने कहा कि वो राना को मुंबई पहुचने ही नहीं देंगे उन्हें कई तरह की खुली धमकियां दी जा रही थी इन सब मामले को ध्यान में रखते हुए आईबी की टीम ने तमाम इंपुट्स एकट्टा कर ग्रह मंतरालिय भेजे आपको बता दे ये सुरक्षा का तीसरा स्तर होता है कम खतरे वाले लोगों को ये सुरक्षा दी जाती है इसमें वाई प्लस सुरक्षा में ग्यारा सुरक्षा कर्मी शामिल होते हैं जिसमें दो कमांडों तैनात होते हैं शेश पुलिस कर्मी होते हैं वाई सुरक्षा कैटेगरी में चार से आठ सुरक्षा कर्मी एक दो कमांडों के साथ मिलते हैं जिसे नवनीत राना को दिया ग आपना लेखान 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 कर दो कर दो कर दो आपयार करता है आहीम को बता करवा है दूरी तीरी एक्पा आवी दाना शामका लट लाला लट लाव थिल को लट लट झाल झाल